दोस्तों, ये वीडियो में हम देखेंगे कि Credit Card कंपनीज कैसे अपना इंटरेस्ट का कैलकुलेशन करती है। आपको पता ही होगा कि अगर आप Credit Card Use करते हो तो आपको एक स्टेटमेंट पीरियड दिया जाता है जो एक महीने का होता है और उसके बाद आपको ग्रेस पीरियड ट्वेंटी डेज़ का मिलता है और वो ट्वेंटी डेज़ के बाद आपकी ड्यू डेट होती है और ड्यू डेट पे आपको आपका जो भी पेमेंट बनता है जो आपने परचेज़ किया है Credit Card कंपनीज को वापस लौटाना पड़ता है। सपोज़ आपने समझ लीजिए अगस्त थर्टीन से लेके सितंबर ट्वेल्व तक का आपका एक स्टेटमेंट पीरियड है और सितंबर थर्टीन आपका होता है स्टेटमेंट डे। ओके, तो समझ लीजिए अगस्त थर्टीन से लेके सितंबर ट्वेल्व तक आपने जो भी कुछ परचेज़ किया है उसकी जो भी अमाउंट है, सपोज ट्वेल्व थाउजेंड की आपने परचेज़ की है तो वो आपको स्टेटमेंट मिलेगा सितंबर थर्टीन को। अब ये जो बारह हज़ार का पेमेंट आपको करना है वो आपको इसके ऊपर ट्वेंटी डेज़ ज़्यादा मिलेंगे और वो होगा आपका सेकंड अक्टूबर। ओके, सेकंड अक्टूबर आपकी ड्यू डेट होगी, तब तक आपको ये बारह हज़ार लौटा देने हैं, मीन्स जो भी आपने परचेज़ की थी वही वैल्यू आपको उनको वापस करनी है। तो वो वाले केस में कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा। ओके, अगर ये जो ड्यू डेट है वो ड्यू डेट के बाद अगर आप पेमेंट करते हो या फिर ड्यू डेट से पहले आप पार्शियल पेमेंट करते हो तो वो वाले केस में इंटरेस्ट की कैलकुलेशन होती है। तो वो कैसे करनी है चलिए मैं बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पे कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं वो मैं एक्सप्लेन करूँगा आपको ताकि आप अच्छे से समझ पाओ। जो कैलकुलेशन होता है, अगर आप पार्शियल पेमेंट करते हो या फिर ड्यू डेट के बाद पेमेंट करते हो तो वो वाले केस में जो इंटरेस्ट की कैलकुलेशन होती है उसके लिए कैलकुलेशन के लिए जो Formula यूज़ होता है वो कुछ इस तरह से यूज़ होता है। ओके, जहाँ पे number of days क्या होंगे कि आपने जो transaction की होगी, आपने परचेज़ की होगी, उसके बाद जब भी पहले दिन पे आप पेमेंट करने वाले हो तो वो दिन सपोज़ आपने फर्स्ट जुलाई को परचेज़ किया था और इक्कीस जुलाई को आप पेमेंट कर रहे हो तो वो वाले किस में ये इक्कीस दिन कंसिडर किए जाएंगे। ये पहले वाला जो ऑप्शन है वो इक्कीस दिन का होगा। ओके, outstanding अमाउंट सपोज वो हमने टेन थाउजेंड का ट्वेल्व थाउजेंड का एग्जांपल लिया था तो ट्वेल्व थाउजेंड हो सकता है, कोई भी अमाउंट हो सकती है जो आपका आउटस्टैंडिंग होगा। इंटरेस्ट यहाँ पे ये एग्जांपल में आपको बोला जाएगा कि कितना इंटरेस्ट होगा। सपोज वो थ्री पॉइंट फाइव है तो वहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव लेना है, वो ट्वेल्व से जुड़ जाएगा, ट्वेल्व महीने होंगे और उसे डिवाइड किया जाएगा थ्री सिक्सटी फाइव डेज से। सारी चीज़ों को जोड़ लोगे तो आपको आपका जो भी इंटरेस्ट है वो मिल जाएगा।
चलिए, अब हर एक बैंक के लिए ये मंथली परसेंटेज रेट कितना है वो यहाँ पे बताया गया है। अभी हम एनुअल परसेंटेज रेट की बात नहीं करेंगे क्योंकि डेली बेसिस पे यहाँ पे कितना इंटरेस्ट बनता है वो निकाला जाता है और उसके लिए आपको मंथली परसेंटेज रेट की ज़रूरत पड़ती है। ओके, एच डी एफ सी की बात करें, S B S B I bank, Axis bank और भी कई सारी बैंक हैं उनकी बात करें तो वो सारी बैंक्स के जो भी मंथली परसेंटेज रेट है वो यहाँ पे मेंशन किया है। अब हम सीधे एग्जाम्पल पे जाएंगे। सपोज़ आपका जो बिल साइकिल है वो बिल साइकिल कुछ जुलाई पाँच से लेके चलिए चलिए जून छः से लेके जुलाई पाँच तक का आपका स्टेटमेंट पीरियड है। ओके, और आपका स्टेटमेंट डेट कौन सा है, मीन्स जुलाई सिक्स को आपका ये पीरियड में जो भी परचेज किया होगा उसका आपको स्टेटमेंट मिलेगा जुलाई सिक्स को। अब जुलाई पाँच जैसे कि यहाँ पे बताया गया है, जुलाई छः को आपको स्टेटमेंट मिलेगा, प्लस बीस दिन आपको जोड़ देने हैं तो वो हो जाएगा छब्बीस जुलाई। तो ये होगी आपकी पेमेंट की ड्यू डेट। ये डेट पे आपको मीन्स जो भी पेमेंट बनता होगा वो करना है। सपोज ये पीरियड में जून छः से लेके जुलाई पाँच में जुलाई एक को आपने दस हज़ार की परचेज की। ओके, स्टेटमेंट आपको मिला छः जुलाई को कि आपको दस हज़ार की आउटस्टैंडिंग है आपकी। मिनिमम अमाउंट ड्यू का भी एक फंडा होता है, लेकिन मिनिमम अमाउंट ड्यू के बारे में हम बात नहीं करेंगे क्योंकि वो इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है। पूरी वीडियो देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मिनिमम अमाउंट ड्यू पे करना आपके लिए बेहतर नहीं है, तो वो मैं फिर बताऊंगा। अदरवाइज इतना समझ लीजिए, जो भी आउटस्टैंडिंग अमाउंट होगी उसका फाइव परसेंट आपका मिनिमम अमाउंट ड्यू हो सकता है, बस मीन्स वो मिनिमम अमाउंट आप पे कर सकते हो। टोटल अमाउंट ड्यू कितना है, टेन थाउजेंड। अच्छा, अमाउंट ड्यू डेट कौन सी है, छब्बीस, वो मैंने यहाँ पे बताया आपको। अब हमने अज्यूम कर लिया कि हमारा मंथली Interest Rate कोई भी बैंक है तो वो सपोज थ्री पॉइंट फाइव परसेंट है। अब पेमेंट की बात करें तो पेमेंट टेन थाउजेंड का हो गया है, कब किया है, जुलाई इक्कीस को। हमारी ड्यू डेट कौन सी थी, छब्बीस जुलाई थी, लेकिन उससे पहले हमने पेमेंट कर दिया। अब वैसे तो ड्यू डेट से पहले आप पेमेंट कर देते हो जो भी आउटस्टैंडिंग होगी उसका, तो आपको कोई भी इंटरेस्ट नहीं लगता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि ड्यू डेट से पहले पार्शियल पेमेंट होती है, जैसे दस हज़ार में से पाँच हज़ार ही पेमेंट होती है और बाकी की पेमेंट जो ड्यू डेट है उसके बाद होती है, छब्बीस जुलाई के बाद होती है, तो वो वाले केस में इंटरेस्ट का कैलकुलेशन करना पड़ता है।
तो उसी चीज़ को लेके यहाँ पे जो एग्जांपल है उसमें ड्यू डेट से पहले पेमेंट कर लिया है, लेकिन कई बार ये दस हज़ार की पेमेंट नहीं होती, ड्यू डेट से पहले पाँच हज़ार की पेमेंट की जाती है, बाकी के पाँच हज़ार ड्यू डेट के बाद पे करते हैं। तो वो वाले केस में ये पूरा जो टेन थाउजेंड होगा उसके ऊपर इंटरेस्ट निकाला जाएगा। ये पहला एग्जाम्पल है, उसमें सिंपली समझिए यहाँ पे तो इंटरेस्ट लगने ही नहीं वाला, जिस हिसाब से चीज़ें बताई गई इंटरेस्ट नहीं लगेगा। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि पार्शियल पेमेंट होता है, तो उसकी वजह से ये जो ट्वेंटी डेज़ का, जो ट्वेंटी वन डेज़ का पीरियड होता है, मीन्स फर्स्ट जुलाई को आपने परचेज़ की थी, जुलाई इक्कीस को आपने पेमेंट किया, तो उसका भी इंटरेस्ट कंसिडर किया जाएगा। आगे का एग्जाम्पल में आप समझोगे पूरी अच्छी तरीके से। अभी सिंपली समझिए कि इसका इंटरेस्ट अगर कैलकुलेट करना है तो वो कैसे निकालेंगे। देखिए देखिए आपने पेमेंट कब की है, इक्कीस जुलाई को। आपने परचेज कब की थी, एक जुलाई को। तो पूरे दिन कितने हुए, इक्कीस। तो पहले हम इक्कीस दिन डाल देंगे। देन जो भी आउटस्टैंडिंग अमाउंट कितनी है, टेन थाउजेंड, तो टेन थाउजेंड डाल देंगे। थ्री पॉइंट फाइव परसेंट हमारा इंटरेस्ट है, ये twelve month है, डिवाइडेड बाय थ्री सिक्सटी फाइव डेज़, तो हमारा इंटरेस्ट निकल के आया टू फोर्टी वन। लेकिन अब ये इंटरेस्ट ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि ड्यू डेट से पहले मीन्स छब्बीस जुलाई से पहले आपने पेमेंट कर दी है जुलाई इक्कीस को, तो वो वाले केस में यहाँ पे कोई भी इंटरेस्ट नहीं लगेगा। अब ये क्यों एक्सप्लेन किया, दूसरे वाले एग्जाम्पल में आपको समझ में आएगा। देखिए दूसरे सिनेरियो में क्या बोला जा रहा है, partially payment before due date से पहले पार्शियल पेमेंट, पूरा पेमेंट नहीं। इक्कीस जुलाई को आगे हमने देखा था कि टेन थाउजेंड का पेमेंट कर दिया था पूरा, लेकिन अब क्या किया, टेन थाउजेंड का पेमेंट नहीं हुआ, ओनली फाइव थाउजेंड का पेमेंट किया। ओके, तो अब ये वाले केस में हमें इंटरेस्ट का कैलकुलेशन करना पड़ेगा इक्कीस दिनों का भी। मीन्स फर्स्ट जुलाई को तो हमने परचेज़ किया था, ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को हमने पेमेंट किया, लेकिन टेन थाउजेंड करना था छब्बीस जुलाई से पहले, लेकिन हमने पेमेंट किया ओनली फाइव थाउजेंड का। तो वो वाले केस में भले ही आपने ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को फाइव थाउजेंड का पेमेंट किया, लेकिन फुल वैल्यू पे आपका इंटरेस्ट निकाला जाएगा। तो ट्वेंटी फर्स्ट को आपने जो पेमेंट किया पाँच हज़ार का, तो ट्वेंटी फर्स्ट को अगर कंसिडर कर ले पहला पेमेंट, तो एक जुलाई से लेके इक्कीस जुलाई तो इक्कीस दिन हो गए। फिर भले ही पाँच हज़ार का पेमेंट किया, लेकिन फुल वैल्यू जो फुल आपका ट्रांजैक्शन वैल्यू होगा उसी के ऊपर इंटरेस्ट निकाला जाएगा, ऊपर जैसे कैलकुलेट किया था उस हिसाब से। टेन थाउजेंड फुल वैल्यू है, उसका तीन पॉइंट पाँच परसेंट लिया जाएगा और बारह डिवाइडेड बाय थ्री सिक्सटी फाइव, ओके, तो आपका इंटरेस्ट बनेगा टू फोर्टी वन। अब ये तो बात बनी कि इक्कीस जुलाई को मैंने जो पेमेंट की थी पाँच हज़ार की, उसको लेके ये इंटरेस्ट निकाला गया, भले ही पाँच हज़ार थी लेकिन यहाँ पे full value, okay, full value पे निकाला जाएगा इंटरेस्ट। अब बाकी के जो पाँच हज़ार है वो बाईस जुलाई से लेके छः अगस्त, दूसरा जो स्टेटमेंट पीरियड है, देखिए दूसरा स्टेटमेंट आपको कब मिलेगा, ओके, जुलाई अगस्त का।
6 जुलाई से लेके 5 अगस्त तक का स्टेटमेंट आपको 6 अगस्त को मिलेगा और वो स्टेटमेंट पीरियड में कोई भी तरह की ट्रांजैक्शन नहीं हुई। अब 15 दिन का बाकी का जो पीरियड है जुलाई 22 से लेके अगस्त 6 तक का, तो वहाँ पे बाकी के आउटस्टैंडिंग 5000 हमें पे करने हैं, क्योंकि 5000 हमने ऑलरेडी पे किए, तो बाकी के जो पार्शियल अमाउंट 5000 है उसके ऊपर इंटरेस्ट निकालेंगे। देखिए 10,000 थे, उसमें से 5 घटा दिए क्योंकि उसका तो कैलकुलेशन हमने कर लिया है। तो बाकी के जो 5000 है उसका 15 दिन के हिसाब से 15 दिन 5000 वैल्यू बाकी है, इंटरेस्ट इतना है, ये महीने है और ये 365 डेज है, तो इंटरेस्ट हमें मिलेगा 86.4। अब ये दोनों को जोड़ लेंगे 241 और ये दोनों को जोड़ लेंगे तो ये इंटरेस्ट बनेगा आपका। जब 6 अगस्त को आपको स्टेटमेंट मिलेगा तो उसमें इंटरेस्ट ये वाला होगा। ओके, तो भले ही आपने पार्शियल पेमेंट कर दी, लेकिन वो भले ही 5000 की पेमेंट थी, लेकिन जो फुल वैल्यू थी 10,000 उसी के ऊपर 21 दिन का इंटरेस्ट निकाला गया। और बाकी का जो 5000 का पेमेंट किया है बाकी का, तो वो 5000 का पेमेंट जो करना है उसके ऊपर जुलाई 22 से लेके अगस्त 6 तक के जितने दिन हुए होंगे, यहाँ पे 15 दिन हो रहे हैं तो 15 दिन के हिसाब से 5000 पे इंटरेस्ट निकाला गया। चलिए आगे कुछ और चीज़ है। सिनारियो 3 में बोला गया है कि पार्शियल पेमेंट अब ड्यू डेट से पहले नहीं, पार्शियल पेमेंट भी ड्यू डेट के बाद हो रहा है। ओके, पहले ड्यू डेट से पहले 5000 पेमेंट होती थी 21 जुलाई को, अब 28 जुलाई, जुलाई 26 को हमें पेमेंट करनी रहती है, लेकिन हमने पेमेंट कब की? जुलाई 28। तो पार्शियल पेमेंट हुआ, फुल पेमेंट नहीं हुआ 10,000, लेकिन पार्शियल पेमेंट ही ड्यू डेट के बाद हुआ। अब ये वाले केस में नेक्स्ट स्टेटमेंट डेट तो 6 अगस्त है, वो तो हमने देख लिया, और ट्रांजेक्शन आगे वाला जो जुलाई 6 से लेके अगस्त 6 का जो पीरियड है वो पीरियड में कोई भी तरह की ट्रांजेक्शन नहीं हुई। अब इसका कैलकुलेशन कैसे करेंगे? देखिए पहली पेमेंट कब हुई थी? 28 जुलाई को, तो अट्ठाईस फर्स्ट जुलाई को हमारी परचेस थी, फर्स्ट जुलाई को हमने परचेस की थी 10,000 की, सही है। तो 28वें दिन को भले ही पार्शियल पेमेंट हुई लेकिन फुल वैल्यू पे इंटरेस्ट निकाला जाएगा। तो 28 दिन पे पहला पेमेंट हुआ तो 1 जुलाई से लेके 28 दिन हो गए, तो 28 दिन फुल वैल्यू 10,000, 3.5, 12 मंथ, 365 डेज, तो ये इंटरेस्ट बना आपका 322। अब बाकी का जो 5000 का पेमेंट रहेगा वो बनेगा जुलाई 28 से लेके 6 अगस्त के बीच में, मीन्स वो कंसिडर किया जाएगा। और अगर जुलाई 28 से लेके 6 अगस्त को हम कैलकुलेट करें तो वो नौ दिन हो जाते हैं। ओके, तो नौ दिन के लिए बाकी के पाँच हज़ार का देखिए नौ दिन आ गए, बाकी के पाँच हज़ार का इंटरेस्ट निकालेंगे three point five twelve three sixty five, तो वो निकल के आएगा फिफ्टी वन पॉइंट एट। अब दोनों को जोड़ लेंगे, दोनों इंटरेस्ट को, तो आपका इंटरेस्ट बनता है थ्री सेवेंटी फोर। तो पहले हमने क्या देखा पहले सिनारियो में कि ड्यू डेट में आपने पेमेंट कर दिया, कोई भी तरह का इंटरेस्ट नहीं लगेगा। दूसरे सिनारियो में हमने क्या देखा कि ड्यू डेट से पहले पेमेंट तो हुई लेकिन पार्शियल पेमेंट पाँच हज़ार ही पेमेंट हुई, बाकी के पाँच हज़ार नहीं हुए, तो वो कैसे कैलकुलेट किया जाता है इंटरेस्ट, वो देखा। तीसरे सिनारियो में हमने देखा कि पार्शियल पेमेंट हुई लेकिन ड्यू डेट के बाद हुई, ओके, तो वो वाले केस में क्या होगा। अब जो लास्ट वाला सिनारियो है उसमें ये जो transaction होता है ना, ये transaction पीरियड जो है जुलाई सिक्स से लेके अगस्त सिक्स, उसमें एक transaction भी हम बताएंगे तो अच्छे से आपको समझ में आएगा। चलिए ये वाला सिनारियो ठीक से समझिएगा। टोटल पेमेंट कितनी की, पाँच हज़ार की। अब कब की, हमें करनी थी कब, जुलाई छब्बीस से पहले, लेकिन हमने की कब, तो पार्शियल पेमेंट भी हुआ कब, ड्यू डेट के बाद हो गया पाँच हज़ार का, हमें करना था दस हज़ार। अब नेक्स्ट स्टेटमेंट डेट कब है, ये भी आगे का जो एग्जांपल था वही है, छः जुलाई से लेके छः अगस्त। और उसमें transaction हुआ है क्या, एक transaction हुआ, कितनी वैल्यू का, वन थाउजेंड का, ओके। और वो transaction डेट कौन सी थी, जुलाई फिफ्टीन। समझिएगा ठीक से। अब कैलकुलेट कैसे करेंगे, पंद्रह जुलाई को जो परचेज हुई वो डेट को कंसिडर करते हुए एक जुलाई से पंद्रह जुलाई का पीरियड कंसिडर किया जाएगा, तो फिफ्टीन डेज़ का ये जो पीरियड है उसका इंटरेस्ट निकाला जाएगा टेन थाउजेंड पे। देखिए ये फिफ्टीन थाउजेंड हो गया, फिफ्टीन डेज़ हो गया, टेन थाउजेंड हमारा फर्स्ट जुलाई का था उसका इंटरेस्ट निकाला, ओके, थ्री पॉइंट फाइव बाकी की चीज़ें सेम है, तो वो कितना निकल के आया, one seventy two point six, okay, तो ये इंटरेस्ट निकल गया। अब ये पहले से निकाला हुआ था, यहाँ पे कंपनी ये सोचती है कि अगर ये ड्यू डेट में पेमेंट हो जाएगा तो इसका इंटरेस्ट कैलकुलेट नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ पे क्या पता चला कि 28 जुलाई को अगले वाला जो पीरियड था, अगले वाला जो स्टेटमेंट पीरियड था उसका 28 जुलाई को पार्शियल पेमेंट हुआ 5000 का। तो अब आउटस्टैंडिंग कितने होंगे, एक तो इंटरेस्ट तेरह दिन का होगा क्योंकि पंद्रह दिन तक तो हमने दस हज़ार का तो जो आउटस्टैंडिंग था उसका इंटरेस्ट निकाल दिया। अब पंद्रह से अट्ठाईस को ले ले, जुलाई सोलह से लेके जुलाई अट्ठाईस तक, तो वो दिन बनते हैं तेरह, और तेरह दिन में आउटस्टैंडिंग कितना होगा, आउटस्टैंडिंग होगा एक तो दस हज़ार भी लिया जाएगा और एक हज़ार को भी जोड़ लिया जाएगा तो टोटल हो जाएगा ग्यारह हज़ार का आउटस्टैंडिंग। अब ग्यारह हज़ार के आउटस्टैंडिंग पे तेरह दिन मीन्स ये अट्ठाईस तारीख को जो पेमेंट किया वो फर्स्ट जुलाई से कंसिडर नहीं होगा, फर्स्ट जुलाई से पंद्रह जुलाई तक कंसिडर किया। ओके, अब सोलह जुलाई से अट्ठाईस जुलाई का जो इंटरेस्ट ग्यारह हज़ार टोटल आउटस्टैंडिंग है, पंद्रह जुलाई का एक हज़ार और जुलाई एक का दस हज़ार, वो टोटल मिला के ग्यारह हज़ार पे तेरह दिन का इंटरेस्ट निकाला तो वो इंटरेस्ट बना इतना। अब बाकी का पाँच हज़ार अभी भी पे करना है तो वो पाँच हज़ार के लिए, क्योंकि पूरी जो आउटस्टैंडिंग कितनी थी ग्यारह हज़ार हो गई है, अब अट्ठाईस जुलाई को हमने पाँच हज़ार ही पे किया है तो पाँच हज़ार हमने पे कर दिया, बाकी के ग्यारह हज़ार में से पाँच घटा दोगे तो बाकी के बनते हैं छः हज़ार। अब छः हज़ार पे नौ दिन के, क्यों जुलाई अट्ठाईस से लेके अगस्त सिक्स ये वाला जो स्टेटमेंट पीरियड है उसको भी कंसिडर किया जाएगा और इसका भी इंटरेस्ट निकाला जाएगा नौ दिन का, तो नौ दिन का इंटरेस्ट छः हज़ार का बनता है, तो टोटल इंटरेस्ट कितना हो जाएगा one seventy two point six, दूसरा है one sixty four point five और तीसरा है सिक्सटी टू पॉइंट थर्टीन। अब ये जो इंटरेस्ट है वो आपको अगस्त सिक्स को जो आपको स्टेटमेंट मिलेगा उसमें ये इंटरेस्ट मेंशन होगा। तो अगर आप एक भी पेमेंट ड्यू डेट के बाद अगर कर लोगे तो आप कहाँ पे फंस जाओगे आप खुद देख लीजिए, कुछ इस हिसाब से कैलकुलेशन होती है। तो मेरा तो आपको एक एडवाइस है कि अगर आप Credit Card रखते हो तो आपको ड्यू डेट पे ही सारी पेमेंट करनी है, तो ये झमेले में आप नहीं पड़ोगे। अदरवाइज़ आपको ये नहीं पता चलेगा स्टेटमेंट देख के कि ये कहाँ से इतनी अमाउंट आ गई। ओके, तो वो थोड़े झमेले में आप पढ़ सकते हो, तो उससे अच्छा है कि ड्यू डेट में पेमेंट करें। ओके, और आपकी जो भी आउटस्टैंड, आपके पास जो भी क्रेडिट है, सपोज़ आपके पास फोर्टी थाउजेंड की Credit Card आपको क्रेडिट दे रहा है तो उसका टेन परसेंट या फिफ्टीन परसेंट ही यूज़ कीजिए। इससे आपके जो क्रेडिट स्कोर है इस पर भी इसकी इम्पैक्ट नहीं होगी, आपका क्रेडिट स्कोर डाउन नहीं होगा क्योंकि आप कम लोन ले रहे हो। लेकिन अगर आप फोर्टी थाउजेंड पूरे यूज़ करते हो या फिर इसमें से थर्टी थाउजेंड भी यूज़ कर लोगे तो वो वाले केस में क्या होगा कि हो सकता है कि आपके क्रेडिट स्कोर पे भी इसकी इम्पैक्ट पड़ सकती है। ओके, तो ये कुछ चीज़ें थी कि कंपनीज कैसे इंटरेस्ट का कैलकुलेशन करती है Credit Card कंपनीज। जब भी आप Credit Card से कुछ परचेस करते हो और ड्यू डेट के बाद अगर पेमेंट करते हो या फिर ड्यू डेट से पहले पार्सल पेमेंट होती है और ड्यू डेट के बाद बाकी की पेमेंट होती है, तो कैसे ये सारी कैलकुलेशन की जाती है। तो आई होप कि कई सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बताई गई है और आपको वीडियो ज़रूर से पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि फाइनेंस से जुड़ी ऐसी ही बेहतरीन वीडियो हम हमेशा आपके लिए लाते रहते हैं। मैं हूँ Ravi Parmar, signing off. Thank you, thank you so much.